Akashwani Bhopal से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, भारत और थाइलैंड केवल भाषा ही नहीं बल्कि भावनाओं से भी परस्पर जुड़े हैं। न्यायमूर्ति अजय कुमार मित्तल कल Madhya Pradesh हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में लेंगे शपथ। राइट टू हेल्थ कॉन्क्लेव में नगरीय विकास मंत्री ने कहा, प्रदेश में शिशु और मातृ मृत्यु दर शून्य पर लाना ही सरकार का लक्ष्य। कुपोषण से मुक्ति के लिए आगर मालवा में शुरू हुआ मेरा बच्चा अभियान। और गांधी जी की प्रदेश यात्राओं पर केंद्रित हमारी विशेष श्रृंखला Madhya Pradesh में महात्मा में आज आप सुनेंगे बापू की कटनी यात्रा पर आधारित संस्मरण। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने थाइलैंड की राजधानी बैंकॉक में भारतीय समुदाय को संबोधित करते हुए कहा कि भारत और थाइलैंड के संबंध काफी मजबूत हैं। दोनों देश न केवल भाषा के जरिए बल्कि भावनाओं के जरिए भी एक दूसरे से जुड़े हैं। दरअसल हमारे रिश्तों को सरकारों ने नहीं बल्कि इतिहास ने बनाया है। प्रधानमंत्री सोलहवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन, चौदहवें पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन और तीसरे क्षेत्रीय समग्र आर्थिक भागीदारी सम्मेलन में हिस्सा लेने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थाइलैंड पहुंचे हैं। अपने तीन दिनी प्रवास के दौरान आज बैंकॉक के नेशनल इंडोर स्टेडियम में आयोजित इस कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि भगवान राम की मर्यादा और बुद्ध की करुणा दोनों हमारी साझा विरासत का हिस्सा हैं। Madhya Pradesh उच्च न्यायालय के पच्चीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में न्यायमूर्ति अजय कुमार मित्तल कल शपथ लेंगे। उन्हें Bhopal स्थित राजभवन में राज्यपाल लालजी टंडन शपथ दिलाएंगे। श्री मित्तल वर्तमान में मेघालय हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। नगरीय विकास और आवास मंत्री जयवर्धन सिंह ने Bhopal में राइट टू हेल्थ कॉन्क्लेव में आज दूसरे और अंतिम दिन कहा कि प्रदेश में शिशु और मातृ मृत्यु दर शून्य कराना ही सरकार का लक्ष्य है। उन्होंने कहा कि हम शहरों में स्वच्छता पर ज्यादा जोर दे रहे हैं, जिससे गंदगी से होने वाली बीमारियों से बचा जा सके। नागरिकों में स्वच्छता के प्रति व्यवहारिक परिवर्तन लाने के प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि शहरों को प्रदूषण मुक्त करने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। कुपोषित बच्चों को सुपोषित बनाने के लिए आगरमालवा जिला प्रशासन ने मेरा बच्चा नामक एक नई पहल शुरू की है। कलेक्टर संजय कुमार द्वारा जिले के लगभग 1100 कुपोषित बच्चों को जरूरी पोषण आहार उपलब्ध कराने और उनकी देखभाल के लिए शासकीय सेवकों, जनप्रतिनिधियों और नागरिकों को जिम्मेदारी दी जा रही है। कलेक्टर ने स्वयं भी पांच कुपोषित बच्चों को गोद लिया है। छह बच्चों के स्वास्थ्य में सुधार लाने तथा उनकी शिक्षा की जिम्मेदारी लेने वाली पुलिस अधीक्षक सविता सोहने ने Akashwani को बताया कि इस पहल से बच्चों की सेहत बेहतर बनाने में मदद मिलेगी।
आगर जिले के स्तर पर जो 1100 बच्चे करीब यहाँ कुपोषित हैं, इनको पोषण आहार ठीक तरीके से दिए दिए जाने के लिए एक जिला लेवल पर अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें शासकीय अधिकारियों ने अपनी सुविधा और अपनी क्षमता अनुसार बच्चों को गोद ले मतलब पोषण आहार की दृष्टि से गोद लेकर उनको पोषित करने के लिए एक जिम्मा उठाया। इसमें अशासकीय जो जनप्रतिनिधि व्यक्ति हैं वो भी काफी उत्साह के साथ आगे आए हैं, जिससे कि बच्चों को पोषित किया जा सके।
ये समाचार आप Akashwani Bhopal से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIRNews Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या AIRNews ऐप पर भी ये समाचार सुन सकते हैं। समाचारों में एक बार फिर स्वागत है। प्रदेश Congress ने राज्य में अतिवृष्टि और बाढ़ से प्रभावित किसानों के लिए केंद्र सरकार पर राहत राशि उपलब्ध नहीं कराने का आरोप लगाया है। प्रदेश Congress कमेटी की मीडिया विभाग के अध्यक्ष शोभा ओझा ने आज जारी अपने वक्तव्य में कहा है कि केंद्र सरकार के भेदभावपूर्ण रवैया अपनाने पर प्रदेश भर में पोल खोल कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। उन्होंने कहा है कि सोमवार को हर जिला मुख्यालय पर प्रदर्शन कर राष्ट्रपति के नाम कलेक्टरों को ज्ञापन सौंपे जाएंगे। वहीं इसी दिन भाजपा ने भी प्रदेश में किसान आक्रोश रैली निकालने का निर्णय लिया है। भाजपा का आरोप है कि राज्य सरकार किसानों को राहत राशि नहीं दे रही है। Akashwani Bhopal के प्रादेशिक समाचार एकांश द्वारा महात्मा गांधी की 150वीं जयंती वर्ष के मौके पर बापू की प्रदेश यात्राओं पर आधारित विशेष श्रृंखला Madhya Pradesh में महात्मा के चौथे अंक में आज आप सुनिए बापू के कटनी प्रवास के संस्मरण। महात्मा गांधी के बहुचर्चित हरिजन दौरे के समय 1933 में प्रदेश के कई शहरों को उनके स्वागत का मौका मिला था। इसी दौरान कटनी के लोग भी बापू से रूबरू हुए। दिसंबर की कड़कड़ाती ठंड के बाद भी महात्मा गांधी को देखने के लिए हजारों लोग कटनी रेलवे स्टेशन पर जमा हुए थे। भीड़ इतनी ज्यादा थी कि बापू को मोटर तक ले जाना मुश्किल हो गया था। गांधी जी की इस यात्रा के बारे में वरिष्ठ पत्रकार प्रियदर्शन गौर का कहना है कि ये वाकई ऐतिहासिक दौर था।
गांधी जी जब कटनी आए तो उन्होंने यहाँ पर यहाँ के किसानों के आंदोलन को देख करके वो बड़े प्रसन्न हुए और उन्होंने कटनी को बारडोली का नाम दिया। स्थित हरिजन बस्ती में जाकर के हरिजनों की सेवा की। कटनी के आंदोलनकारियों से मिलने के बाद उन्होंने यहाँ के लोगों को आश्वस्त कराया और आजादी के आंदोलन के लिए उन्हें प्रेरित किया। दूसरे दिन सुबह वे यहाँ तहसीलदार से मिलने गए और उसको एक ज्ञापन सौंप करके और यहाँ के लोगों के आंदोलन के बारे में उन्होंने जानकारी दी। गांधी जी के आगमन और उससे जुड़ी हुई संस्मरण सब आज कटनी में मौजूद है। गांधी द्वार बना हुआ है और उस विद्यालय में उस कक्ष को संरक्षित कर दिया गया है जहां पर गांधी जी रात रुके थे।
जानकार बताते हैं कि कटनी में गांधी जी का स्वागत शिवाजी दल के स्वयंसेवकों और गोविंद प्रसाद खम्परिया सहित तमाम समाजसेवियों ने किया था। गांधी जी के कटनी प्रवास के दौरान दो तोषण द्वार भी बनाए गए थे। बापू के ठहरने की व्यवस्था कटनी के राष्ट्रीय विद्यालय में की गई थी। यहाँ विश्राम के बाद वे सिहोरा के लिए रवाना हो गए, लेकिन कम समय में भी वे कटनी पर अपनी ऐसी अमिट छाप छोड़ गए जिसे लोग आज भी अपनी स्मृतियों में संजोए हुए हैं।
वैष्णव जन तो तेने रे कहिए जे पीड़ पराई जाने रे।
स्वच्छता को महात्मा गांधी सबसे प्रमुख काम मानते थे। उनका कहना था कि
सफाई करने से और पीछे वो कहते हैं उसमें सफाई इतनी, उसमें गंदगी तो बिल्कुल नहीं। लोग पड़े हैं, सब है, उन्होंने अपना काम।
Akashwani समाचार के लिए कटनी से राकेश चतुर्वेदी के साथ Bhopal से मैं दीपा सिंह। छठ पर्व आज प्रदेश में भी धार्मिक हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। श्रद्धालु नदी, तालाब और झीलों के पानी में खड़े होकर डूबते सूर्य को संध्या अर्घ दे रहे हैं। राजधानी Bhopal में शीतलदास की बगिया और प्रदेश के तालाबों और नदियों के किनारे बने छठ घाटों पर हजारों की संख्या में छठ व्रती डूबते हुए सूर्य को अर्घ अर्पित कर रहे हैं। हमारे देवास संवाददाता ने बताया कि जिले में छठ पर्व पूरे उत्साह के साथ मनाया जा रहा है। प्रदेश के विभिन्न जिलों से भी छठ पर्व मनाए जाने के समाचार मिले हैं। Akashwani के प्रादेशिक समाचारों में इस बार अच्छी खबर रायसेन से है। अच्छी खबर में आप हर रविवार रूबरू होते हैं प्रदेश के किसी भी इलाके की उस खबर से जो सकारात्मक है और समाज को दिशा देने में मददगार हो सकती है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। ग्रामीण क्षेत्रों में पशु चिकित्सकों की कमी को देखते हुए राज्य सरकार ने शहरी क्षेत्रों में कार्यरत डॉक्टरों को अब सप्ताह में दो दिन अनिवार्य रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में सेवाएं देने को कहा है। दसवीं के विद्यार्थियों के लिए राष्ट्रीय प्रतिभा खोज चयन परीक्षा और राष्ट्रीय मीन्स कम मेरिट चयन परीक्षा कल आयोजित की जाएगी। रतलाम से नीमच तक रेल विद्युतीकरण कार्य का निरीक्षण मुख्य संरक्षा आयुक्त आर सी शर्मा ने किया। इस निरीक्षण के बाद जल्द ही नीमच में इलेक्ट्रिक ट्रेन शुरू हो जाने की संभावना है। शाजापुर में हुए जिला स्तरीय राष्ट्रीय बाल विज्ञान Congress कार्यक्रम में बाल वैज्ञानिकों ने विज्ञान तकनीकी और नवाचार पर आधारित लघु शोध प्रस्तुत किए। रायसेन जिला कलेक्टर ने दायित्वों के निर्वहन में लापरवाही बरतने और वित्तीय अनियमितताओं में लिप्त पाए गए सुल्तानगंज की पंचायत सचिव अंबिका सोनी को पद से हटा दिया है।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, भारत और थाइलैंड केवल भाषा ही नहीं बल्कि भावनाओं से भी परस्पर जुड़े हैं। न्यायमूर्ति अजय कुमार मित्तल कल Madhya Pradesh हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में लेंगे शपथ। राइट टू हेल्थ कॉन्क्लेव में नगरीय विकास मंत्री ने कहा, प्रदेश में शिशु और मातृ मृत्यु दर शून्य पर लाना ही सरकार का लक्ष्य। कुपोषण से मुक्ति के लिए आगरमालवा में शुरू हुआ मेरा बच्चा अभियान और गांधी जी की प्रदेश यात्राओं पर केंद्रित हमारी विशेष श्रृंखला Madhya Pradesh में महात्मा में आज आपने सुने बापू की कटनी यात्रा पर आधारित संस्मरण। इस बुलेटिन में इतना ही। Akashwani Bhopal से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए कल सुबह सात बजकर पांच मिनट पर। नमस्कार।